Good morning students, welcome back to my channel which is BioMee biology with me यानी मीनाक्षी के साथ। तो प्रीवियस लेक्चर में हम लोगों ने पढ़ा था Gram staining का प्रोसीजर कि सेल वॉल कंपोजिशन के बेसिस पे भी हम हमने क्या किया था, बैक्टीरियल कम्युनिटी को दो मेजर ग्रुप्स में डिवाइड किया था, gram positive bacteria और gram negative bacteria. ठीक है, दोनों तरह के bacteria जो हैं वो एक सेम स्टेनिंग प्रोसीजर के लिए भी अलग-अलग तरह का रेस्पॉन्स जनरेट करते हैं और उनके अलग-अलग रेस्पॉन्स देने के बेसिस पर ही उनको दो मेजर ग्रुप में डिवाइड किया गया है। ठीक है, एक ग्रुप है gram positive bacteria और एक है gram negative bacteria. ठीक है, इन दोनों bacterial cell wall की फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज़ अलग-अलग होती है, जो मैं आपको प्रीवियस लेक्चर में बता चुकी हूँ। इसी वजह से ये दोनों bacteria क्या करते हैं, अपना अलग-अलग रिस्पॉन्स देते हैं Gram staining प्रोसीजर के लिए। ठीक है, अब हम पढ़ते हैं कि ये ऐसा क्यों करते हैं, इनकी सेल वॉल की स्ट्रक्चर कैसी है, इनमें क्या डिफरेंस है इनकी सेल वॉल की स्ट्रक्चर में, वो हम पढ़ते हैं। ठीक है, ठीक है, तो gram positive bacteria की जो सेल वॉल स्ट्रक्चर होती है वो इस तरह की होती है, प्लस अभी मैं समझाऊंगी आपको, और gram negative bacterial cell wall जो है वो इस तरह की होती है। ठीक है, होने का मतलब क्या है, इन दोनों की कंपोजिशन में भी डिफरेंस होता है। इसी वजह से Gram staining के लिए ये दोनों तरह के जो bacteria हैं वो अलग-अलग रिस्पॉन्स जनरेट करते हैं। ठीक है, जब मैंने आपको Gram staining पढ़ाई थी तब आपको बताया था कि Gram staining क्या होता है कि एक तरह से differential staining प्रोसेस है। ठीक है, differential staining प्रोसेस है, उसमें क्या होता है कि सेल वॉल के कंपोजिशन जो है वो अलग-अलग होते हैं। Bacterial cell wall जो है उनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ के बेसिस पे ये स्टेनिंग जो है वो डिफ्रेंशिएट कर पाते हैं दोनों तरह के bacteria को। ठीक है, सबसे पहले हम देखते हैं कि gram positive bacteria की सेल वॉल स्ट्रक्चर कैसी होती है। ठीक है, ये है gram positive bacterial cell wall. सबसे आउटर मोस्ट लेयर जो है वो क्या होती है, पेप्टिडोग्लाइकेन की लेयर होती है। ठीक है, इसके अंदर पेप्टिडोग्लाइकेन की जो लेयर है वो बहुत थिक होती है। ठीक है, हाईली क्रॉस लिंक्ड पॉलीमर्स होते हैं gram positive bacteria की सेल वॉल में। आउटर मोस्ट लेयर क्या है, पेप्टिडोग्लाइकेन की लेयर होती है। ओके, हाईली क्रॉस लिंक्ड पॉलीमर्स मिलते हैं इस पेप्टिडोग्लाइकेन लेयर में। ठीक है, जब हाई लिंक्ड होते हैं तो इनके बीच में पोर्स जो होते हैं वो कैसे होते हैं, छोटे होते हैं। ठीक है, स्मॉल पोर्स होते हैं इनकी सेल वॉल में या इनकी पेप्टिडोग्लाइकेन की जो लेयर है उसके अंदर क्या होते हैं, स्मॉल पोर्स होते हैं। ठीक है, अभी हम सिर्फ स्ट्रक्चर की बात कर रहे हैं, अभी mechanism स्टार्ट हमारी नहीं हुई, अभी हम सिर्फ स्ट्रक्चर देख रहे हैं। इसमें क्या होता है कि हाईली क्रॉस लिंक्ड पॉलीमर्स होते हैं, प्लस क्या होता है कि इसके अंदर पोर्स जो है वो छोटे होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट जो स्ट्रक्चर आती है उसके बाद में आता है इसमें पेरीप्लाज्मिक स्पेस। एक स्पेस होता है, स्पेस क्या होता है कि space between peptidoglycan layer and cytoplasmic membrane, इन दोनों लेयर्स के बीच का जो स्पेस होता है वो क्या कहलाता है, पेरीप्लाज्मिक स्पेस कहलाता है। ठीक है, नेक्स्ट आता है इसके जस्ट पेरीप्लाज्मिक स्पेस के बाद कौन सी लेयर आती है, आपकी साइटोप्लाज्मिक लेयर आती है, या इसको हम बोल सकते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी बोल सकते हैं। ओके, प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो है वो भी वो किससे मिलके बनी होती है? You bacteria की जब मैंने आपको स्ट्रक्चर पढ़ाई थी तब मैंने आपको बताया था कि इसकी जो सेल मेम्ब्रेन होती है या प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है, या फिर हम इसको बोल सकते हैं साइटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन, वो किससे मिलके बनी होती है? ग्लिसरॉल एस्टर लिपिड से मिलके बनी होती है। यानी ये साइटोप्लाज्मिक लेयर किससे मिलके बनी है? लिपिड से मिलके बनी होती है, ठीक है। ये होती है हमारी gram positive cell wall की स्ट्रक्चर, ठीक है। अब आती है हमारी gram negative cell wall की स्ट्रक्चर कैसी होती है। सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ देखने से ही आपको पता चल रहा होगा कि ये थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर होती है as compare to gram positive bacteria के, ठीक है, कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर होती है। नेक्स्ट, इसकी जो आउटर मोस्ट लेयर होती है वो क्या होती है? लिपिड की लेयर होती है। यहाँ पेप्टिडोग्लाइकेन दोनों लिपिड लेयर्स के बीच में धसी हुई होती है, एम्बेडेड रहती है, एक तरह से सैंडविच की तरह, ठीक है। तो आउटर मोस्ट लेयर भी लिपिड की है और साइटोप्लाज्मिक लेयर भी कैसी है? लिपिड की है, और उसके बीच में पेप्टिडोग्लाइकेन होती है, ठीक है। यहाँ पेप्टिडोग्लाइकेन कैसी है? थिक होती है। क्यों थिक होती है? हाईली क्रॉस लिंक्ड पॉलीमर्स होते हैं, इसलिए कैसी होती है? थिक होती है। लेकिन यहाँ पेप्टिडोग्लाइकेन लेयर कैसी होती है? थिन होती है, ठीक है। Plus highly cross link polymers इसके अंदर नहीं होते हैं, इतनी क्रॉस लिंकिंग इनके पॉलीमर्स में नहीं होती है, ठीक है। तो जब क्रॉस लिंकिंग नहीं होगी इतनी ज़्यादा तो क्या होंगे? पोर्स कैसे होंगे? लार्ज पोर्स होते हैं, ओके। ये स्ट्रक्चर होती है हमारे पास में gram negative cell wall की। इसके अंदर पेप्टिडोग्लाइकेन जो है वो बहुत थिन होती है, एम्बेडेड होती है आउटर मोस्ट लेयर और साइटोप्लाज्मिक लेयर्स के बीच में, ठीक है। आपको इनकी दोनों की स्ट्रक्चर देखने से थोड़ा तो आइडिया हो गया होगा कि जब दोनों सेल वॉल की स्ट्रक्चर्स ही डिफरेंट है तो इनका रिस्पॉन्स भी क्या होगा? ऑब्वियसली डिफरेंट होगा कि इसका रिस्पॉन्स अलग होगा और इसका रिस्पॉन्स अलग होगा, ठीक है। तो अब हम पढ़ते हैं कि इन दोनों की Mechanism क्या है, कि Gram staining के लिए ये दोनों अलग-अलग रिस्पॉन्स क्यों देते हैं, ठीक है। इसके पीछे का राज और इसके पीछे की Mechanism हम लोग अब पढ़ते हैं, ठीक है, कि gram negative bacteria की आउटर मोस्ट लेयर कैसी है और gram positive bacteria की आउटर मोस्ट लेयर कैसी है, ठीक है। थोड़ी थोड़ी, अ, चीज़ें हैं, कंटिन्यूएशन में हम पढ़ते जाएंगे स्टेप बाय स्टेप। अभी मैंने आपको स्ट्रक्चर तो आपको ध्यान में आई गई होगी, अभी मैंने आपको बताई थी। एक, अ, नॉर्मल हम इसको समझने के लिए इस तरह से बनाते हैं कि gram positive bacteria जो है उसकी आउटर मोस्ट लेयर क्या बताई थी मैंने आपको अभी, पेप्टिडोग्लाइकेन लेयर होती है, ठीक है, थिक होती है, ठीक, हाईली क्रॉस लिंक्ड होते हैं, इसके अंदर जो पोर्स होंगे वो कैसे होते हैं, छोटे होते हैं, ठीक है। अब हम जब इसको स्टेन करते हैं तो हमारा प्राइमरी स्टेन क्या यूज़ करते हैं, हम क्रिस्टल वॉलेट स्टेन यूज़ करते हैं, ठीक है। जब क्रिस्टल वॉलेट से स्टेन करते हैं तब क्या होता है कि gram positive फर्स्ट कौन सा है, हमने क्रिस्टल वॉलेट यूज़ किया, ठीक है। तो क्रिस्टल वॉलेट यूज़ करने से क्या होते हैं कि ये bacteria भी कैसे हो जाते हैं, पर्पल हो जाते हैं, ठीक है। सेम gram negative bacteria भी कैसे हो जाएंगे, पर्पल कलर के हो जाते हैं। मैंने आपको बताया था कि जब हम कल्चर लेते हैं, जब प्रोसीजर हमने पढ़ा था तो मैंने आपको बताया था कि ये जो जैसे ही आप इसका जो कल्चर लेते हैं, क्रिस्टल वायलेट से स्टेन करते हैं, तो जो बैक्टीरियल कल्चर के अंदर ये जो आपने सैंपल लिया है उसमें जितने भी bacteria हैं वो किससे स्टेन हो जाते हैं, क्रिस्टल वायलेट से। क्रिस्टल वायलेट का कलर कैसा होता है, पर्पल कलर का होता है। तो जितने भी bacteria हैं वो सब कैसे हो जाएंगे, gram positive हो चाहे gram negative हो, फर्स्ट स्टेप में तो वो पर्पल कलर के ही हो जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप हम क्या यूज़ करते हैं कि उसको आयोडीन से स्टेन करते हैं, ठीक है। आयोडीन से स्टेन करने के बाद क्या होता है कि ये क्रिस्टल वॉयलेट आयोडीन के साथ क्या बना लेता है, एक कॉम्प्लेक्स बना लेता है, इनसॉल्युबल कॉम्प्लेक्स बना लेता है। क्या बना लेता है वो, सी वी आई, ठीक है। ये कैसा कॉम्प्लेक्स होता है, इनसॉल्युबल कॉम्प्लेक्स होता है, ठीक है, इनसॉल्युबल कॉम्प्लेक्स होता है। सेम यहाँ पे भी बनाएगा। इन दोनों स्टेप्स तक आप बिल्कुल डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते कि ये जो bacteria है ये gram positive है या gram negative है, ठीक है। सेकंड स्टेप में ये कॉम्प्लेक्स बना लेते हैं, gram negative में भी कॉम्प्लेक्स बनेगा। क्यों? क्योंकि आयोडीन का, आयोडीन कैसे काम करता है, एक मॉर्डेंट की तरह काम करता है, ठीक है। मॉर्डेंट क्या करता है, cell wall की जो एफिनिटी है उसको क्या करता है, इंक्रीज कर देता है ताकि वो प्राइमरी स्टेन को बांध सके। कि cell wall की एफिनिटी को कौन इंक्रीज करता है, आयोडीन इंक्रीज कर देता है cell wall की एफिनिटी को। उससे क्या होता है कि ये दोनों आपस में मिलके क्या करते हैं, कॉम्प्लेक्स बना लेते हैं। और इनके कॉम्प्लेक्स बनाने से क्या होता है कि इनकी जो पेप्टिडोग्लाइकेन लेयर्स होती है उसमें जो पोर्स होते हैं, ठीक है, पेप्टिडोग्लाइकेन की लेयर्स में जो पोर्स होते हैं उन पोर्स में ये इनसॉल्युबल कॉम्प्लेक्स जो है वो ट्रैप हो जाता है, ठीक। उन पोर्स में क्या हो जाता है, वो ट्रैप हो जाता है ये कॉम्प्लेक्स। सेम है, उसके अंदर भी ट्रैप होगा, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप हम क्या यूज़ करते हैं, इथेनॉल या एसीटोन का हम सॉल्यूशन बनाते हैं 95%, वॉश विथ इथेनॉल। इथेनॉल से हम क्या करते हैं, इसको वॉश करते हैं। इथेनॉल कैसे काम करता है, वो एक डीकलराइजर के फॉर्म में काम करता है। इथेनॉल से उसको 10 से 30 सेकंड तक हम इसको वॉश करते हैं, ठीक है। वॉश करने के बाद क्या होता है कि जैसे ही हम इसके ऊपर इसको डाल, अल्कोहल को डालते हैं, अल्कोहल को डालने से क्या होता है, अल्कोहल क्या करता है, डिहाइड्रेशन का काम करता है, ठीक है। डिहाइड्रेशन करने की वजह से क्या होते हैं, इसमें जो पोर्स होते हैं, ठीक है, पोर्स कैसे होते हैं, मैंने अभी आपको बताया कि स्मॉल होते हैं, पोर्स बहुत छोटे होते हैं। क्यों छोटे होते हैं, क्योंकि हाईली क्रॉसलिंक्ड पॉलीमर्स मिलते हैं, ठीक है। उन पॉलीमर्स जो हैं वो बहुत क्रॉस लिंक्ड होते हैं, तो उनकी वजह से क्या होंगे, पोर्स बहुत छोटे होते हैं। और उन पोर्स के अंदर क्या होता है, क्या ट्रैप है, ये कॉम्प्लेक्स, इनसॉल्युबल कॉम्प्लेक्स ट्रैप है, ठीक है। जैसे ही आप इसको अल्कोहल से ट्रीट करते हो, अल्कोहल का क्या काम होता है, डिहाइड्रेशन करता है ये, ठीक है। इनके डिहाइड्रेशन की वजह से क्या होता है कि जो पोर्स होते हैं वो क्या होता है, श्रिंक होना शुरू होते हैं, ठीक है। जैसे ही पोर्स श्रिंक होते हैं तो क्या होंगे, पोर्स श्रिंक होंगे तो वो और छोटे हो जाएंगे। यहाँ क्या है, पोर्स वैसे ही छोटे हैं, जब इसको ट्रीट करते हैं इथेनॉल से तो इसके पोर्स और ज़्यादा छोटे हो जाते हैं। तो छोटे होने से क्या होता है कि ये जो कॉम्प्लेक्स होता है वो इसको बाहर नहीं निकाल पाता है इथेनॉल, ठीक है। तो इथेनॉल जो है वो इस कॉम्प्लेक्स को उसकी सेल वॉल से, उन पोर्स से बाहर नहीं निकाल पाता है। क्यों? क्योंकि डिहाइड्रेशन हो गया, डिहाइड्रेशन की वजह से पोर्स क्या होते हैं, श्रिंक हो जाते हैं, ठीक है। पोर्स श्रिंक हो जाते हैं तो कॉम्प्लेक्स क्या होगा, उसी के अंदर ट्रैप हो जाता है, और ट्रैप हो जाता है इसी वजह से क्या होता है, वो रिमूव नहीं हो पाता, और रिमूव नहीं हो जाता तो ये कौन से कलर के रहते हैं bacteria, पर्पल कलर के रहते हैं, यानी ये स्टेन रहते हैं तो आपके थ्रू आउट द प्रोसेस, या आपका प्रोसीजर जब ख़त्म हो जाता है उसके बावजूद भी जो हमें रिजल्ट आता है वो कैसा आता है, पर्पल कलर का होता है। यानी ये bacteria कैसे होते हैं, bacteria remains purple, ठीक है। ठीक है, जस्ट अपोजिट होता है क्या, स्टेप तो हमने वही फॉलो किया है कि हम भी इसको किससे ट्रीट करते हैं, इथेनॉल से ट्रीट करते हैं, ठीक है। इथेनॉल से ट्रीट करने के बाद क्या होता है, सेम काम करेगा, जो काम वो यहाँ कर रहा है वही काम ethanol gram negative bacteria cell wall के लिए करेगा। तो वो क्या काम करता है, डिहाइड्रेशन का काम कर रहा है। डिहाइड्रेशन की वजह से क्या हो रहा है, मैंने अभी आपको बताया कि पोर्स श्रिंक होते हैं, लेकिन यहाँ सिचुएशन उल्टी है कि ये क्या करता है कि आउटर मोस्ट लेयर क्या है, यहाँ की लिपिड है। जैसे ही आप अल्कोहल से gram negative bacteria cell wall को ट्रीट करते हो, यानी आपने उसको इथेनॉल से ट्रीट किया, इथेनॉल से ट्रीट करने के बाद क्या होता है कि gram negative cell wall की जो आउटर मोस्ट लेयर होती है, जो लिपिड की बनी है, वो क्या होती है, डिजॉल्व हो जाती है, ठीक है। वो क्या होता है, अल्कोहल जो है वो यहाँ तक पहुँचेगा, आपकी पेप्टिडोग्लाइकेन लेयर तक पहुंचेगा। पेप्टिडोग्लाइकेन लेयर के पास यहाँ वैसे ही हाईली क्रॉसलिंक पॉलीमर्स है ही नहीं, पोर्स जो हैं वो बड़े हैं, कॉम्प्लेक्स जो है वो उन बड़े-बड़े जो पोर्स हैं, लार्ज पोर्स के अंदर धसे हुए हैं, चिपके हुए हैं। जैसे ही आप एथेनॉल से इसको ट्रीट करते हो वो क्या होंगे, पोर्स को श्रिंक करता है, लेकिन यहाँ पोर्स की श्रिंकिंग इतनी नहीं हो पाती है कि वो उस कॉम्प्लेक्स को ट्रैप कर पाए, ठीक है, वो पकड़ के रख पाए। इसीलिए यहाँ क्या होता है, जैसे ही आप ट्रीट करते हो एथेनॉल से ट्रीट करने के बाद क्या होता है, वो पोर्स से जो इनसॉल्युबल कॉम्प्लेक्स होता है या सीवीआई का जो कॉम्प्लेक्स है वो इनसॉल्युबल कॉम्प्लेक्स होता है, वो बाहर निकल जाता है। और जैसे ही बाहर निकल जाता है तो क्या होता है, वो डीस्टेन हो जाती है, ठीक है। तो लिपिड जब हम इसको ट्रीट करते हैं इथेनॉल से तो क्या होता है, लिपिड लेयर डिजॉल्व हो जाती है। डिहाइड्रेशन का काम होता है, डिहाइड्रेशन की वजह से क्या होगा कि लिपिड लेयर जैसे ही यहाँ पे ट्रीट किया, लिपिड लेयर वैसे डिजॉल्व हो गई, डिहाइड्रेशन की वजह से इसके जो पोर्स होते हैं वो क्या होते हैं, श्रिंक होते हैं। प्लस यहाँ सबसे एडवांटेज क्या है कि यहाँ लार्ज होते हैं पोर्स। जब पोर्स लार्ज होते हैं तो उनमें इतने वो पोर्स श्रिंक तो होते हैं लेकिन इतनी श्रिंकिंग नहीं होती है कि वो इस कॉम्प्लेक्स को ट्रैप कर पाए, ठीक है। इसकी वजह से क्या होता है, जो सी वी आई कॉम्प्लेक्स होता है वो बाहर निकल जाता है। जब बाहर निकल जाता है तो यहाँ की जो सेल्स होती है वो कैसी हो जाती है, डीकलराइज हो जाती है, डी स्टेन हो जाती है, ठीक है। फिर उसके बाद जब हम यहाँ सेफ्रन को यूज़ करते हैं तो ये तो पहले से ही, अ, पर्पल कलर के हैं, तो ये पहले से ही स्टेन होते हैं, तो इनके ऊपर क्या होता है, सेफ्रनिन का कलर नहीं चढ़ता। क्यों नहीं चढ़ता, उसका भी कारण है कि जब यहाँ पे डिहाइड्रेशन हुआ, डिहाइड्रेशन से क्या हुआ, पोर्स श्रिंक हुए, श्रिंक होने से क्या हुआ, और छोटे हो गए, पहले से ही छोटे थे और छोटे हो गए, जिसकी वजह से तो क्रिस्टल वॉलेट बाहर नहीं निकल पाया। तो जब अंदर जाने की जगह ही नहीं है, किसी कलर को जब अंदर गया ही नहीं, कोई स्टेन अंदर गया ही नहीं, तो क्या होता है, कोई वो स्टेन होगा ही नहीं, तो ऑलरेडी उस पर क्या होगा, वो पर्पल कलर के ही रहते हैं। लेकिन यहाँ क्या प्रॉब्लम है, एक तरह से आपकी जो आउटर मोस्ट लेयर है वो वैसे ही डिजॉल्व हो गई, तो डायरेक्ट कांटेक्ट किसके आ, आ, अंदर आया, जब सी वी आई कॉम्प्लेक्स यहाँ है ही नहीं तो वो क्या होगा, डीकलराइज हो गई। जब डीकलराइज हो गई तो क्या हुआ, जब हम उसको सेफ्रनिन से स्टेन करते हैं तो वो कैसा कलर ले लेती है, उनके जो पोर्स है उनके अंदर क्या हो जाता है, सेफ्रनिन के पार्टिकल्स चले जाते हैं, और सेफ्रनिन से जब स्टेन हो जाती है तो ये इसकी जो सेल है वो कैसी हो जाती है, gram negative जो bacteria है उसकी सेल कैसी हो जाती है, पिंक कलर की हो जाती है। क्यों? क्योंकि सैफरन का जो कलर होता है वो कैसा होता है, पिंक कलर का होता है, ठीक है। तो ये है Mechanism. एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये याद रखने की है कि पेप्टिडोग्लाइकेन लेयर जो होती है वो खुद स्टेन नहीं होती, ठीक है। ये क्या काम करती है, एक तरह से बैरियर का काम करती है। तो क्या काम करती है peptidoglycan layer, preventing the loss of crystal violet, ठीक है। एक तरह से परमिएबिलिटी बैरियर की तरह काम करती है पेप्टिडोग्लाइकेन लेयर, ओके। ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि ये खुद स्टेन नहीं होती, एक तरह से बैरियर का काम करती है। इसके जो पोर्स होते हैं उनके अंदर, उनके बीच में जो पोर्स हैं उनके अंदर क्रिस्टल वॉलेट आयोडीन कॉम्प्लेक्स जो है वो उसके अंदर, पोर्स के अंदर क्या होता है, ट्रैप होता है, वो खुद स्टेन नहीं होती, ठीक है। वो क्या कहती है, जैसे ही पोर्स श्रिंक होते हैं वो उसको और ज़्यादा श्रिंकिंग होती है, तो पोर्स क्या होते हैं वो और ज़्यादा छोटे हो जाते हैं, तो छोटे होने की वजह से वो ट्रैप हो जाते हैं, कॉम्प्लेक्स जो है वो उन पोर्स के अंदर ही ट्रैप हो जाता है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि peptidoglycan layer itself it's not stain, it act as a permeability barrier, okay. तो ये थी हमारी bacterial cell wall, gram positive bacterial cell wall और gram negative cell wall. इन दोनों की सेल वॉल की जो फिजिकल प्रॉपर्टीज़ होती हैं वो बिल्कुल डिफरेंट होती है। एक ही इस, तरह के प्रोसीजर से इनको स्टेन किया जाता है। यस, जो स्टेनिंग यूज़ की जाती है, एक ही प्रोसेस यूज़ करने के बावजूद भी रिजल्ट क्या आता है, अलग-अलग आता है। और अलग-अलग क्यों आता है, इन दोनों की जो स्ट्रक्चर है वो दोनों डिफरेंट होती है, ठीक है। जब स्ट्रक्चर डिफरेंट होगी तो उनका रिस्पॉन्स डेफिनेटली डिफरेंट होगा, ठीक है। आई होप आप सभी को समझ में आई होगी, कोई रटने की ज़रूरत नहीं है, सिंपल सिंपल से स्टेप है, याद रखिएगा। किसी भी तरह का कोई कन्फ्यूज़न हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, कॉमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हैं। अच्छा लगा तब भी बताइए, अप्रिसिएशन मिलता है आप लोगों के कमेंट से। So stay tune till then, take care, thank you.